की शुरुआत करते हैं और आज हम एक पर्सनलाइज्ड इंडिकेटर की बात करेंगे जिसका नाम है MACD ठीक है? MACD को सीखेंगे, उसके लॉजिक को समझेंगे, उसके बेस मॉडल को समझेंगे, बना कैसे है, ठीक है, और उसके एग्जीक्यूशन प्रोसेस को समझेंगे। MACD को यूज़ करने के कई एक तरीके हैं जिसके कुछ फॉर्मेशन आज हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए MACD को यूज़ करते हैं, कैसे करते हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें आज हम लोग डिस्कस करेंगे और फिर कुछ चीज़ें जो रह जाएंगी वो नेक्स्ट सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे। आप लोगों को अगर पसंद आता है और आगे के जो इसके ट्रिक्स है, देखिए MACD एकदम ऐसे काम करता है कि आप प्राइस को हैक कर सकते हैं, ठीक है। एक चलते हुए बाजार में आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि अब ये गिरने वाला है, इस तरीके से, ठीक है। अच्छा, MACD को क्यों, मैं तो हर बार कहता हूँ कि इंडिकेटर पर बहुत निर्भरता अच्छी नहीं है, बोलता हूँ कि नहीं बोलता हूँ। इसके बाद मैं आपको MACD को सिखाने की बात कर रहा हूँ। MACD का फुल फॉर्म होता है मूविंग एवरेज कन्वर्जन डाइवर्जेंस। अच्छा, मूविंग एवरेज से रिलेटेड इंडिकेटर है। मैं आपको प्राइस में दो ही चीज़ों पर बात करता हूँ, या तो प्राइस भाव और दूसरा भाव का औसत। तो प्राइस में तीन ही चार चीज़ें काम कर रही हैं, वॉल्यूम, कितने पैसे लगाए गए और निकाले गए, स्ट्रेंथ RSI, तीसरा प्राइस और प्राइस का एवरेज, और उसके बाद उसका मोमेंटम, ठीक है। तो ये जो इंडिकेटर है MACD, ये औसत को रिप्रेजेंट करता है, औसत को यूज करने के अलग तरीके दिखाता है, ठीक है। तो एक यूनिक तरीका एवरेजेस को यूज करने का अगर आपको चाहिए तो वो MACD है। अगर MACD को अगर आप प्रॉपर वे में समझ गए एक बार कि होता क्या है, फिर आप देखिएगा, आप लोग बहुत गलतियां करते हैं MACD को यूज करने में। एक बार आप प्रॉपर तरीका समझ लीजिए, फिर गलतियां नहीं होंगी। पहले सबसे पहले हमको इसका बेस समझना होगा कि MACD होता क्या है। देखिए MACD को अगर हम प्लॉट करें, प्लॉट करने से पहले समझ लें थोड़ा सा, ठीक है। आप ऐसे समझिए कि MACD में तीन एवरेजेस एक साथ काम करते हैं, तीन एवरेजेस, ठीक है। तीन औसत कौन कौन से? एक 26 का रहेगा, एक 12 का रहेगा, एक 9 का रहेगा। एक लाइन जिसको MACD line कहते हैं वो 26 और 12 के औसत के बीच जो डिफरेंस आएगा उसको रिप्रेजेंट करता है। जैसे यहां पर मैं लगाऊं, अब समझिएगा धीरे धीरे करके ये, ठीक है। अब इसके सेटिंग्स में चले जाइए, ठीक है। ये देखिए स्लो लेंथ कितना है, फास्ट लेंथ 12 और सिग्नल लेंथ कौन है, 9। अब इसी को समझना, यही मैंने 26 12 9 बताया, ठीक है। अच्छा, अब इसको हम लोग बाद में दोबारा से लगा लेंगे, पहले इसका लॉजिक समझ लेते हैं।
मेरा कहना क्या है कि औसत एवरेज, पहले अगर आप पिछली 26 कैंडल्स की क्लोजिंग को उठाकर उसका औसत निकालिए, जैसे कि ये मैं 20 मिनट का चार्ट, कोई भी टाइम फ्रेम आप यूज कर सकते हैं MACD के लिए, ठीक है। अभी मैं 20 मिनट के चार्ट पर बैठा हूं, ठीक है। तो 20 मिनट के चार्ट में जो आखिरी की 26 कैंडल बनी है उनका एवरेज, ठीक है, लास्ट की 26 कैंडल। तो यहाँ पे अगर हम लोग मूविंग एवरेज को प्लॉट करें तो मूविंग एवरेज इस तरीके से आएगा और हमको यहाँ पर मूविंग एवरेज में 26 इस तरीके से लेंथ निकाल, ये 26 का एवरेज, ठीक है। तो ये औसत आ गया। फिर मैं कहूं कि इसी तरीके से आप 12 का औसत भी प्लॉट कीजिए, तो दोबारा से मूविंग एवरेज पर आ जाइए, ठीक है, दोबारा से मूविंग एवरेज पर आ जाइए और यहाँ आने के बाद यहाँ पर आप 12 का एवरेज ले लीजिए, ठीक है। अब देखिए दोनों के बीच जो डिफरेंस आया, इस लाइन को कहते हैं MACD। इस लाइन को जो डिफरेंस को रिप्रेजेंट करेगा, उसका औसत जो लेकर आएगा वो MACD line, ठीक है। अच्छा, MACD line सीधा सा अगर 26 के औसत और 12 के औसत के बीच के अंतर को जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो MACD का लाइन। MACD का लाइन कौन सा होता है अभी दिखाऊंगा, ठीक है। और अब सोचिए 26 का औसत, 26 पिछली 26 कैंडल में खरीदारी हुई और 12 कैंडल में उससे ज्यादा खरीदारी हुई, तो 26 के औसत के ऊपर 12 का औसत आ गया। तो इसका मतलब क्या है, ये जो है लास्ट 12 कैंडल्स की खरीदारी, 20-20 मिनट की 12 कैंडल और 26 कैंडल 20 मिनट की, ठीक है। तो 12 कैंडल 20 मिनट की कम समय लिया और 26 कैंडल बहुत दूर देर की हो गई। तो 26 कैंडल पहले सेलिंग आई, तो बहुत समय पहले सेलिंग आई थी, और 20 कैंडल 12 कैंडल पहले बाइंग उठ गई और इतनी उठी कि 26 कैंडल्स का औसत ब्रेक कर दिया, एवरेज ब्रेक कर दिया। तो ये एक फास्ट लाइन हुआ ना, ये एक तेज जो मोमेंटम चल रहा है, रिसेंट फास्ट मोमेंटम चल रहा है बाजार में, उसको प्रेजेंट कर रहा है। और 26 किसको प्रेजेंट कर रहा है, एक स्लो मोमेंटम, क्योंकि ये पिछला औसत उठा रहा है, भारी औसत है। जैसे कि अगर मैं इसी प्राइस में, ध्यान से समझिए, यहां से लेकर यहां तक एक एवरेज लूं और फिर यहां से लेकर यहां तक एवरेज लूं, और ये प्राइस यहां से यहां तक अभी तो कंसोलिडेशन करता हुआ दिखता है, अगर ये ऊपर जाते हुए दिखता तो इन कैंडल्स का एवरेज इसके एवरेज को ब्रेक कर रहा होता, क्योंकि वो मोमेंटम लाइन होती। तो MACD इन दोनों मोमेंटम लाइन, दोनों औसत के बीच का जो डिफरेंस है वो रिप्रेजेंट करता है। तो सोचिए कितना एक्यूरेट होगा, कितना एक्यूरेसी होगी। फिर इसके बाद ट्रेंड कब डिसाइड होता है, जब 26 और 12 की डिफरेंस की लाइन जो कि MACD है वो जब क्रॉस ओवर करती है 9 की स्मूथिंग लाइन को, तब 9 के औसत को जब वो क्रॉस ओवर करती है तब वहां पर मोमेंटम की शुरुआत होती है, तब वहां पर मोमेंटम की शुरुआत। जैसे अब इसका हम लोग एक फिगर आउट बेस नॉलेज यहां पर ले लेते हैं। देखिए अब समझ गए ना, तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखें तो छब्बीस बारह नौ विजिबिलिटी में अगर आप देखें तो यहाँ पर MACD लाइन ग्रीन है और सिग्नल लाइन रेड है। ये सिग्नल लाइन नाइन का एवरेज है। यहाँ पर देखिए सिग्नल स्ट्रेंथ लेंथ नाइन का एवरेज है ना। तो देखिए फिर से दिखा दूं, कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। देखिए सिग्नल लाइन येलो लाइन है और MACD कौन सा है, ब्लू लाइन है। तो जब भी ब्लू येलो लाइन को ब्लू लाइन नीचे की तरफ क्रॉस ओवर करे तो समझिए प्राइस यहां से गिरने वाला है, ठीक है। और कभी येलो लाइन को ब्लू लाइन नीचे से क्रॉस ओवर करे तो प्राइस समझिए चलने वाला है, ठीक है। ये बेस है, अभी ये कंफर्मेशन नहीं, ये बेस है, ठीक है। ये मैंने आपको बेसिक्स बता दिए। अब इसका एक एक यूज बताऊंगा, ठीक है। जैसे यहां पर अगर आप गौर करें तो प्राइस यहां पर एक बार ऊपर जाने के बाद इसके नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, तो यहां पर देखिए ये स्मूथिंग लाइन है, है ना। तो यहां पर प्राइस में क्या आता है, डाउनफॉल आता है, आता है डाउनफॉल। क्लियर हुआ आपको, ठीक है। अच्छा, अब इसी के साथ अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर भी प्राइस ऊपर जा रहा था और यहां पर देखिए MACD चलते चलते इसके नीचे आया, नीचे आया, लेकिन प्राइस ने कंसोलिडेशन किया, ना कि गिरावट किया। MACD नीचे आया नाइन की लाइन के ऊपर, येलो लाइन के नीचे आया कि नहीं आया, लेकिन प्राइस ने कंसोलिडेशन किया। अच्छा, प्राइस ने कंसोलिडेशन किया, लेकिन ये यही MACD में जो डाइवर्जेंस शब्द यूज हो रहा है, MAC जो D को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो डाइवर्जेंस यहीं से दिखता है। यही प्रोसेस है डाइवर्जेंस का। कैसे पता लगे? जो मैं आपको प्राइस एक्शन में M का फॉर्मेशन पढ़ाता हूं कि प्राइस एक ऊपर गया, लौट कर आया, फिर हायर साइड मोमेंटम किया, प्रीवियस स्विंग हाई को निकालने से पहले लौटा और लो ब्रेक कर दिया, तो प्राइस वहां से गिर जाता है। इसी तरीके से अगर किसी प्राइस की स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ का मतलब है प्राइस की जो मजबूती है वो कम हो रही होगी और फिर भी प्राइस ऊपर जा रहा है, तो उसका MACD लाइन जो है वो स्मूथिंग लाइन नाइन के एवरेज को, मतलब ये ब्लू लाइन येलो लाइन को क्रॉस ओवर करेगी। प्राइस ऊपर जा रहा होगा और स्मूथिंग लाइन नीचे की तरफ जा रही होगी। समझ लीजिएगा कि अब अगर कहीं भी MACD में M फॉर्मेशन एक बार भी बनता हुआ दिखे तो हाई ब्रेक होने से पहले अगर प्राइस वहां से घूमे और दोबारा लो ब्रेक कर दे तो शॉर्ट कीजिएगा, वहां से प्राइस गिर जाएगा। देखिए यहां पर प्राइस ऊपर जा रहा है और स्मूथिंग लाइन यहीं से नीचे आ गया, आ गया। अब देखिए प्राइस ने नए हाई लगाए लेकिन MACD ने कोई नया हाई नहीं लगाया। देखिए इस, इस प्रीवियस हाई के ऊपर नहीं निकल पा रहा है, क्या हाई नए हाई लगाएगा, ठीक है, और प्राइस नया हाई लगा रहा है। इसका मतलब है अब प्राइस में बड़ा मोमेंटम ना के बराबर। आज का price action है ये रिसेंट। एम फॉर्मेशन को ट्रेड करना है तो MACD सबसे बेहतर, डब्ल्यू फॉर्मेशन को ट्रेड करना है MACD सबसे बेहतर, सबसे बेस्ट है आपके लिए। आप बस इसको एक बार इंप्लीमेंट करना सीखिए, कैसे उपयोग करेंगे, बस जो मैं आपको लॉजिक बता रहा हूं वो आपको याद रहने चाहिए, ठीक है।
अब देखिए प्राइस ऊपर जा रहा है लेकिन उसकी स्ट्रेंथ गिर रही है, भाव की जो मजबूती है वो गिर रही है। क्यों? औसत अगर आपका गिरने लगा, एवरेज आपका गिरने लगा, एवरेज कब गिरेगा बताइए? एवरेज सिंपल है ना, अगर आज किसी प्राइस की क्लोजिंग सौ रुपए है, कल 120 है तो उसका औसत 110 हो गया, अगले दिन फिर 130 है तो उसका औसत आ गया ना 120 के आसपास, बात से क्लियर हो रही। अगले दिन फिर 140 है तो एवरेज इसका बढ़कर फिर 122, 123 ऐसे बढ़ता रहेगा हर बार, मानते हैं इस बात को। लेकिन अगर यहीं पर अभी तक क्लोजिंग 110, 120, 130 होती रही और अब क्लोजिंग जो है वही 120, 120 और फिर एक दिन 115, 112, तो अब क्या है, एवरेज गिरने लगेगा और एवरेज कवर अप करेगा जब कॉन्जिक्यूटिव 3 से 4 क्लोजिंग अच्छी होंगी तब, मानते हैं इस बात को। तो जब एवरेज आपका नीचे आ रहा है और प्राइस ऊपर जा रहा है, मतलब आपकी स्ट्रेंथ कमजोर हो रही है, वो प्रीवियस डिमांड है जो प्राइस को ऊपर लेकर जा रही है, वो रिटेलर्स की खरीदारी होगी जो प्राइस को ऊपर लेकर जा रही है, प्राइस अब ऊपर जाना नहीं चाहता है, तो वो क्लैरिटी आपको यहां पर मिल जाएगी कि अब बॉटम बन सकता है, कि प्राइस इस तरीके के एम फॉर्मेशन बना सकता है। तो पहली बार शॉर्ट करने की कोशिश की, प्राइस कंसोलिडेशन कर गया, कंसोलिडेशन कर गया तो एग्जिट किया, प्राइस से निकल गए। जब दोबारा पता लगा कि अब प्राइस यहां पर एम फॉर्मेशन दे रहा है और एक दोबारा से यहां पर डाउन होगा, तो यहां पर दोबारा ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए, मोमेंटम ले जाइए। ठीक है, सिंपल प्रोसेस है, कुछ भी तकलीफ दे लगा आपको नहीं। अच्छा, अब MACD के साथ अगर आप प्राइस एक्शन को देखिए, इसके कई सारे हैक हैं जिनको मैं क्लासेस में भी डिस्कस करता हूं, कुछ एक और पार्ट मैं आपके लिए ले आऊंगा अगर आप लोग कमेंट करेंगे कि MACD के और आपको बेसिकली ऑप्शन बाइंग इससे बहुत अच्छी होती है। ऑप्शन बाइंग जो इससे करते हैं traders उनको बहुत लाभ होता है, ठीक है, हैजिंग में भी बहुत बेनिफिशियल है और ऑप्शन बाइंग अगर आप करते हैं तो बहुत लाभ होता है। अगर आप इसके साथ प्राइस एक्शन के साथ ही अगर आप एक चीज को मिक्स कर लें, price action with MACD, तो समझिए सोने पे सुहागा है। अब आपका ये जो कॉम्बिनेशन है ये आपको गलती करने से बचाएगा, एक बार नहीं बार बार। मैंने क्या बोला, एक बार नहीं बार बार। अब देखिए सिंपल क्या बोल रहा हूं मैं, ध्यान से देखिए, इसी प्राइस एक्शन को समझा रहा हूं जो यहां पर हुआ। कोई प्राइस नीचे आया, नीचे आने के बाद उसमें एक लोअर लेवल लग गया। मैंने कहा गिरते हुए प्राइस को कभी शॉर्ट नहीं करते, अगर वो कहीं रुकने लगे तो लॉन्ग करने का देखेंगे, है ना। तो प्राइस रुकने लगा, ठीक है, प्राइस रुकने लगा और थोड़ा बहुत नीचे आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन लो ब्रेक करने से बच रहा है, हर बार लो ब्रेक करने से बच रहा है, और उसका MACD जो है वो स्ट्रेंथ उसका मजबूत होता जा रहा है। ये देखिए स्ट्रेंथ स्ट्रांग हो रहा है और प्राइस अब गिरने से बच रहा है, प्रीवियस स्विंग लो ब्रेक करने से बच रहा है। इसका मतलब है ये सपोर्ट एक वैलिड सपोर्ट की तरह काम करेगा। सपोर्ट वैलिड है कि नहीं, सपोर्ट वैलिडेशन MACD से आपको क्लियर हो जाएगा। अब अगर वहां से आपको एक दोबारा से रिवर्सल दिखे प्राइस में और MACD कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर प्रेजेंट कर रहा हो, तो समझ लीजिएगा कि कोई भी स्विंग हाई निकलेगा तो लॉन्ग करने का मौका मिलेगा, बाजार एक मोमेंटम देगा ही देगा। देखिए कितना प्यारा price action है सर। प्राइस गिर रहा है, गिरते हुए नीचे आया, अभी ये एक सपोर्ट लेवल बन गए, बन गए, प्राइस यहाँ पर आ गया, ठीक है। मैंने क्या कहा, प्राइस ऊपर जाने की कोशिश करे, नीचे आए, ऊपर जाने की कोशिश करे और नीचे आए, लेकिन लास्ट स्विंग लो सपोर्ट को ब्रेक करने से बचे और यहाँ पर एक डाइवर्जन दिख रहा हो कि MACD ऊपर की तरफ, स्ट्रेंथ इसकी पॉजिटिव हो रही है, स्ट्रेंथ इसकी क्या हो रही है, पॉजिटिव हो रही है, और प्राइस डिक्लाइन हो रहा है, लेकिन प्रीवियस स्विंग लो ब्रेक नहीं कर रहा है। मैंने क्या कहा, यहां से जो रिवर्सल दिखे इस हाई के ऊपर लॉन्ग कर दीजिए, प्राइस आपको मोमेंटम देने जा रहा है। सिंपल था, कुछ भी ऐसा लगा जो आपको ना समझ में आया। देखिए बहुत छोटी छोटी सी चीजें। इसी तरीके से रिजेक्शन के लिए भी है, अगर रिजेक्शन प्राइस करेगा उसका भी फॉर्मेशन बिल्कुल ऐसा ही है, कुछ भी अलग नहीं होता है, ठीक है, बिल्कुल एक जैसा है, ठीक है। अब इसमें जो और चीजें और कंपोनेंट है उनको हम साथ ले आ सकते हैं, ठीक है। तो अब रिजेक्शन के लिए आप पूछेंगे रिजेक्शन कैसे काम कर, रिजेक्शन ऐसे काम करता है, देखिए ना यहाँ पर काम कर रहा है ना आपके सामने रिजेक्शन, है ना, कि आपको पता लग रहा है कि लास्ट स्विंग हाई ब्रेक हुए, लेकिन MACD में उतना स्ट्रेंथ अभी तक नहीं बना, नहीं बना तो प्राइस क्या करेगा, अगर MACD के हाई ब्रेक नहीं हुए तो लॉन्ग करने से बचना है, और लॉन्ग करने से अगर आप बच गए तो देखिए प्राइस दोबारा डे हाई के अंदर आया, trade the trap triple T का कॉन्सेप्ट बनता है यहाँ पर, है ना, और प्राइस यहाँ पर लो ब्रेक किया, इसके सॉरी ये एवरेज जो 26 और 12 का डिफरेंस है वो येलो लाइन को ब्रेक कर रहा है, तो बिल्कुल क्लियर हो गया कि यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग बनेगी, ठीक है। प्राइस का कॉम्बिनेशन कि प्राइस अपने प्रीवियस डे हाई ब्रेक करे और दोबारा लौट कर आ जाए, एक तो ट्रेड द ट्रैप हो गया और ऊपर से MACD में एक सिग्नल मिल रहा है शॉर्ट करने का। अब दो मल्टीपल आपके पास क्लैरिफिकेशन है एक ट्रेड को एग्जीक्यूट करने के, दो कारण हैं आपके पास, एग्जीक्यूट कीजिए, गलती की संभावना ही कहां रह गई, ठीक है। ये जो तरीका है, ये जो प्रोसेस है, ये आपको प्रॉफिटेबल बनाएगा। चलिए आज के लिए पर्याप्त है। अगर कोई भी डाउट रह गया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम का लिंक है, कॉन्टैक्ट डिटेल है, आप क्लासेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए शुभ रात्रि, धन्यवाद।